गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम क्लास फोर्थ की हिंदी vyakaran का पार्ट दो शुरू करेंगे, ठीक है? पार्ट दो का नाम जो है वो है वर्ण, वर्णमाला और मात्रा, ठीक है? इस पाठ में हम वर्ण किसे कहते हैं, यानी वर्ण क्या है, वर्णमाला क्या है और मात्रा क्या है, यही हम पढ़ेंगे। तो पहले जो हम शुरू करते हैं आज वो करते हैं वर्ण। वर्ण क्या होते हैं, ठीक है? वर्ण को अगर हम कहें वर्ण क्या है कि जो भी हम अपने मुख से जो बोलते हैं, यानी जिन ध्वनियों का हम अपने मुँह से उच्चारण करते हैं, इन ध्वनि को जब हम लिखित रूप देते हैं, यानी लिख देते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं? वर्ण। जैसे अ, ई, ख, ठीक है। और जो वर्ण है वो भाषा की छोटी से छोटी ध्वनि को कहा जाता है, ठीक है। बुक के अकॉर्डिंग देखते हैं, जो मौखिक भाषा में ध्वनि है वह लिखित भाषा में वर्ण है। यानी वही जो हम मुख से ध्वनियों का उच्चारण कर रहे हैं, ठीक है, जब हम इन्हें लिखित रूप देंगे तो वो क्या कहलाएगा? वर्ण। इसमें जो एग्जाम्पल दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग देखते हैं। एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, जैसे हाथी है, मृग है, किताब है, गुलाब है, ठीक है। ये चार शब्द दिए हुए हैं, इनमें ध्वनियों का कितनी ध्वनियों का प्रयोग हो रहा है ये देखते हैं। हाथी, हाथी में चार ध्वनियों का प्रयोग हो रहा है, हाँ और नीचे हलंत लगा हुआ, ह प्लस आ प्लस थ प्लस ई, यानी तब जाके क्या बना, को मिला के हाथी। मृग में चार ध्वनियाँ, म प्लस री प्लस ग प्लस अ, तब क्या बना? मृग, ठीक है। ऐसे ही किताब, ऐसे ही गुलाब, इनमें छः छः ध्वनियों का प्रयोग हो रहा है, तब जाके वो शब्द बन रहा है किताब और गुलाब। तो जब इनका लिखित रूप है वो क्या कहलाता है? वर्ण। ये भाषा के शब्द ध्वनियों से बने हैं, है ना। और इस तरह ध्वनियाँ बोलचाल की भाषा की सबसे छोटी इकाई कहलाती है ना। और जब ये ध्वनियाँ हैं, जब इन ध्वनियों को हम लिखित रूप देंगे तो वो क्या कहलाएगा? वर्ण। अब समझ आ गया आपको वर्ण क्या होते हैं। अब जो वर्ण हम देखेंगे, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, पहला स्वर और दूसरा व्यंजन। स्वर क्या होते हैं? स्वर में ये स्वर ऐसी ध्वनियाँ होती हैं जिनका जो हम उच्चारण करते हैं तो वर्ण की सहायता यानी अन्य वर्णों की सहायता नहीं ली जाती, यानी स्वरों के उच्चारण में अन्य जो वर्ण है उनकी सहायता नहीं ली जाती। और जो स्वरों की संख्या है वो ग्यारह है, जैसे अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ए, ओ, उ, ठीक है। तो ये क्या है? स्वर है, यानी इनके उच्चारण करते हम समय हमें अन्य वर्णों की सहायता नहीं लेते। दूसरा आता है व्यंजन। अब देखिए व्यंजन क्या होते हैं, यानी व्यंजन में व्यंजन जो बोले जाएँगे वो स्वरों की सहायता से ही बोले जाएँगे, यानी व्यंजनों को कभी भी अकेले नहीं बोल सकते, व्यंजनों को जो बोला जाता है वो स्वर की सहायता से बोला जाता है, ठीक है। और जो व्यंजन है उनका उच्चारण करते समय अंत में हम जैसे आ की ध्वनि प्रतीत होती है, जैसे आ, कुछ भी हम बोल रहे हैं, ठीक है, उसमें पीछे अंत में आ आ रहा है, तो यानी क्या हो रहा है कि हम जो व्यंजन है उन्हें अकेले नहीं बोल सकते, इन्हें हम स्वरों की सहायता से ही बोल सकते हैं। यानी जो स्वर है अ, इन्हें हम क्या करें, व्यंजनों को बोलने में उन्हें प्रयोग कर रहे हैं।
ठीक है? <clears throat> आगे देखिए तालिका दी हुई है और जो वैसे व्यंजन है, इनकी जो संख्या वो तैंतीस है और इनके बारे में जो तालिका है आगे उसमें दिया गया है। अगले पेज पर चलते हैं। इसमें तालिका दी हुई है। ये जैसे क से ह तक लिखा हुआ है, क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ण, ट ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व और श श, स, ह। ये पूरे दिए हुए हैं व्यंजन। तो इनके उच्चारण में क्या होता है? इनके उच्चारण में स्वरों की सहायता लेनी होती है। ठीक है? अब देखिए, इसमें और भी बात बताई गई है, जब बताया गया है कि इनके अलावा कुछ अलग और भी वर्ण हैं, जैसे ड और ढ, ठीक है? और दूसरा दिया हुआ है अनुस्वार, यानी जिनमें हम बिंदु का प्रयोग करते हैं, वो क्या कहलाते हैं? अनुस्वार। तीसरा दिया हुआ है अनुनासिक, यानी इसमें चाँद बिंदु का प्रयोग होता है और उनकी जो हम उच्चारण करते हैं, वो हम करते हैं मुख के साथ नाक से, ठीक है? फिर विसर्ग दिया हुआ है, जो पीछे दो बिंदु दी हुई है, विसर्ग कहलाती हैं, और एक दिया हुआ है श, त्र, ज्ञ और श्र, ये संयुक्त व्यंजन कहलाता है। तो इनके जो एग्ज़ाम्पल हम देखते हैं, जैसे कि इसमें दूसरा दिया हुआ है अनुस्वार। अनुस्वार का एग्ज़ाम्पल नीचे भी दिया हुआ है, जैसे गंगा, पतंग, हंस, ठीक है, ये एग्ज़ाम्पल दिया हुआ है। जो ये अनुस्वार का एग्ज़ाम्पल है, अनुस्वार जो होते हैं, अनुस्वार की ध्वनि सिर्फ़ नाक से निकलती है, ठीक है, जैसे गंगा, पतंग, हंस, और इनकी पहचान क्या है, इनके ऊपर बिंदु लगी होती है, यानी जो अनुस्वार है उसमें बिंदु का प्रयोग होता है। दूसरा जो अनुनासिक है उसका एग्ज़ाम्पल दिया हुआ है, जैसे चाँद, कुआँ, आँख, हंस, इनके ऊपर क्या रहा है, यानी जो अनुनासिक स्वर होते हैं उनका प्रयोग, उनको प्रकट करने के लिए चंद्र बिंदु का प्रयोग किया जाता है, चाँद बिंदु का। और इनकी जो उच्चारण है वो कैसे होता है, मुख के साथ साथ नाक से, यानी मुँह के साथ हम नाक का प्रयोग करते हैं इनका उच्चारण करने के लिए, ठीक है। जैसे चाँद, कुआँ, आँख, हंस, ठीक है। थर्ड जो दिया गया विसर्ग, यानी विसर्ग यानी दो पीछे बिंदु क्या है कहलाते हैं विसर्ग। जैसे इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है प्रातः, अतः, है ना, ये एग्जाम्पल किसका है, विसर्ग। और जो श, त्र, ज्ञ और श्र है ये संयुक्त व्यंजन है, यानी इनमें संयुक्त व्यंजन जो होते हैं वे होते हैं जिनमें यानी संयुक्त दो व्यंजनों को जोड़कर बोला जाता है, ठीक है। और व्यंजन हमने पढ़ा ही है, व्यंजन कभी अकेले नहीं बोले जाते, स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं, ठीक है। जैसे जैसे ये क्षत्रिय वाला श दे रखा है, इसमें श्र श प्लस अ, तब जाके क्या बनता है, श, है ना, क्षत्रिय वाला श।
ठीक है? तो जो आज मैंने जितना आपको कराया है, यानी आज हमने वर्ण के बारे में पढ़ा, वर्ण क्या होते हैं, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन, इनकी संख्या कितनी है, ठीक है? आज हमने ये सब पढ़ा। आज जितना मैंने पढ़ा है इसे आप नोट डाउन करें मतलब इसे रीड आउट करें एक बार, ठीक है? जो वर्णमाला है, मात्रा मात्रा के बारे में हम आगे अगली वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है? Thank you.